हेलो एवरीवन, तो देख सकते हैं आज हमारे पास है Coconut scraper जो कि मैन्युअली हम कर सकते हैं हाथ से। तो देख सकते हैं हमारे पास तीन मॉडल हैं Anjali ब्रांड के, दो हैं प्लास्टिक बॉडी के एंड एक है एसएस बॉडी का। तो चलिए तीनों को अनबॉक्स करके बताते हैं। इसकी क्वालिटी तो काफ़ी शानदार है क्योंकि Anjali ऑलमोस्ट काफ़ी पुराना ब्रांड है। देख सकते हैं ये सिंस 1974 से है। तो चलिए सबसे पहले हम तीनों को अनबॉक्स करते हैं, उसके बाद में इसकी क्वालिटी एंड बताएंगे कौन सा आपको तीनों में लेना चाहिए। तो गाइस देख सकते हैं हमारे पास तीनों हैं ये Coconut scraper. ये जो मिलता है ये सिट्रस जूस निकालने के लिए होता है। ये साथ में ये प्लास्टिक बॉडी के साथ में आपको देखने को मिलेगा। एंड ये इजली सिट्रस जूस निकालना तो इसके अंदर डाल के आप मौसम्बी जो भी रहता है उसके ऊपर इस तरह से करके एंड रोटेट कर देना। एंड इसको कैसे करते हैं वो बता देते हैं। तो इसको करने के लिए आपको या तो Wooden का जो प्लाईवुड रहता है उसके ऊपर आप इसको स्टिक कर सकते हैं, या फिर मार्बल ग्रेनाइट के ऊपर देख सकते हैं। ये इस तरह से Vacuum होता है। एंड इसको थोड़ा सा ये ऐसा रहता है तो थोड़ा इस तरह से खींच के एंड then इसको इस तरह से कर लेना है ना। ना अभी आप देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से जो है ये फिटिंग हो जाता है। एंड उसके बाद में एंड आप इस तरह से जो है मौसम्बी जूस निकाल सकते हैं। Coconut करना है तो coconut भी जो है आप कर सकते हैं। ये एकदम शार्प ब्लेड नहीं रहता है, एकदम ब्लंट रहता है एंड देख सकते हैं, लेकिन आसानी से जो आपका coconut है वो आपको ग्रेट करके देता है, जो कि इस तरीके से आप देख सकते हैं। एंड मौसम्बी जूस के लिए आप देख सकते हैं इसमें एक्स्ट्रा फ्री मिलता है, जो कि Stainless Steel बॉडी में साथ में नहीं मिलता है। एंड Stainless Steel बॉडी और इसमें डिफरेंसेस आपको सिर्फ मटेरियल का दिखेगा। एंड हाइट की बात करूँ तो हाइट आपको Stainless Steel बॉडी में थोड़ा सा हाइट ज़्यादा मिलेगा, लगभग एक, एक सेंटीमीटर का हाइट आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं तीनों को देख सकते हैं, इतना आपको जो है आधा एक सेंटीमीटर का हाइट आपको जो है ज़्यादा देखने को मिलेगा अगर आपको थोड़ा ऊपर चाहिए तो। एंड coconut ग्रेट करते हैं तो नीचे प्लेट रख के आप इस तरह से आप कर सकते हैं। एंड White, White कलर और ये कलर में आपको कोई भी जो है डिफरेंसेस नहीं है, सिर्फ कलर का डिफरेंस होने वाला है। एंड White की फिनिशिंग थोड़ी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन प्राइस के हिसाब से बात करूं तो White की एम आर पी थ्री नाइन्टी है एंड यार इसका एम आर पी है थ्री फोर्टी फाइव। एंड इसका मॉडल नेम भी डिफरेंस है, इस मॉडल का नाम है Premier एंड इसका है Padmini, दोनों का। एंड Steel का मॉडल नेम है स्लिक मैट जो कि आप देख सकते हैं। अगर आपको हाइट चाहिए तो ये वाला। एंड इसकी लाइफ कैसे होती है, आपको कैसे मेंटेन करना है, तो हमेशा अगर आप यूज़ करते हैं तो इसको आपको डायरेक्ट जो सिंक में नहीं डाल के पूरा वॉश इसको नहीं करना है। सिर्फ आपका ये गंदा होता है जो कि इसमें ही कोकोनट वाला घुस जाता है, तो इसको क्लीन करने या तो ऐसे ही आप कर सकते हैं, इसको नहीं भिगोना आपको। अदरवाइज़ क्या होता है, Vacuum के अंदर पानी चला जाता है, ये अंदर मेटल का रहता है तो ये ख़राब हो जाता है। तो इसकी लाइफ करने के लिए हमारे को ये वाला या तो हम निकाल सकते हैं इसको इस तरह से पकड़ के, इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके हम जो है इस तरह से इसको बाहर लेके एंड अच्छे से धो के वापस हम जो है इसके अंदर डाल सकते हैं इस तरह से, एंड then इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा Coconut scraper. तो तीनों का अफिलिएट लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आपको परचेज करना है तो परचेज कर सकते हैं। एंड ये था कुछ Anjali का Coconut scraper. आपके मन में और भी कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Steel में थोड़ा आप देख सकते हैं इस तरह का लूज रहता है, कॉमन है। एंड जब भी आप इसको Vacuum फिट करेंगे इस तरह से तो ये एकदम टाइट हो जाएगा, आप देख सकते हैं एकदम परफेक्टली टाइट हो जाएगा। तो ये है Vacuum Base Coconut Scraper. तो thank you for watching this video.